सो गाइज आज के इस वीडियो का हमारा जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव है ना भाई, वो ये है कि लड़की के साथ date setup करके हैप्पी एंडिंग तक आपकी क्या क्या प्रोसेस रहेगी। ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग चीज़ें कवर करने की कोशिश करेंगे, जिसमें हम आपको ऐसी चीज़ें बताने की कोशिश करेंगे जो छोटी मोटी सिनेरियोज भी आए। हो सकता है हमसे कुछ बच जाए, लेकिन भाई क्या है, यूट्यूब भी हमारा, समय भी हमारा, सब कुछ हमारा। आप लोग नीचे अपने सवाल कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, हम लोग फिर भी कवर कर लेंगे। लेकिन फिर भी हमने कोशिश किया है कि हम लोग 90% डेट से रिलेटेड हर क्वेश्चन सॉल्व कर सके। तो without wasting any further time, let us begin with a new episode of ask Sarthak Goel. चलो भाई अभिषेक, आज हमसे हमारे सभी सवाल अभिषेक पूछेगा, तो देखते हैं ताकि भाई सही में क्वेश्चन कोई पूछ सके कम से कम, <laughs> है ना। <laughs> चलो
ठीक है। पहला क्वेश्चन, लड़की को डेट के लिए कब पूछना चाहिए?
भाई, जितना जल्दी हो सकता है, तुम लोग भी सुन लो, जितना जल्दी हो सकता है लड़की को उतना जल्दी डेट के लिए पूछो। कोई मुहूर्त नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है। इनफैक्ट अगर तुम्हें लड़की को डेट पे लाना ही है ना, तो पहले अपना एजेंडा लड़की को पहले ही पूछ लो, चल रही हो मिलने के लिए। अगर पहले ही ना बोल दो, उसके बाद बात करनी बंद कर दो बहन चोद लड़की से। और मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अगर तब तुम बात करनी बंद कर दोगे, अटेंशन देना बंद कर दोगे ना, 90% केसेस में भाई लड़की तुम्हें खुद आती है कि चलो ठीक है बताओ कब मिलना है, या तुमसे बात इसीलिए स्टार्ट करने लगेगी कि हाँ भाई चलो डेट पे चलते हैं। तो जितना जल्दी हो सके, जैसी लोहा गर्म दिखे हथौड़ा मार दो भाई। दूसरी बात, कब जैसे ही कोई भी मौका मिले वैसे ही, मैं लेजिट बता रहा हूँ, जहाँ पे कॉन्वर्जेशन कूल डाउन हुआ सही में वहाँ पे पूछ लो जितना जल्दी हो सकता है, hey let's hang out this week. मैं तो नेक्स्ट वीक भी जो जो तुम्हें समझना है भाई, देखो जिस लड़की को मिलना है वो तुमसे मिलेगी, लेकिन एक चीज़ कभी मत होने देना कि तुम यही सोचते रहो कि सही टाइम पे पूछूंगा। लड़की को भी पता है कि तुम डे वन से उस पे उससे मिलना चाहते हो, लेकिन फिर भी तुम्हें घुमाती रहेगी भाई जब तक तुम अपनी ओवर थिंकिंग में घूमते रहोगे। तो इस चीज़ पे तो गांठ बांध लो कि लड़की के हिसाब से तो नहीं घूमेंगे भाई, नहीं चलना है बा, बाद में भी नहीं जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, ख़त्म। पूछो फटाफट, आगे बढ़ो, नहीं मिल रही बात बदलो, लड़की बदलो। नेक्स्ट क्वेश्चन
लड़की को डेट के लिए कैसे पूछना चाहिए?
भाई कैसे, मतलब मैं तो ऑनेस्टली बोलता हूँ कुछ चीज़ें कर सकते हैं भाई। देखो सबसे पहली, जैसे ही मेरे तो ज़्यादातर भाई मैं लड़की से बात ही फ़ोन पे date setup करने के लिए करता हूँ, मैं फालतू में तो बकचोदी करता ही नहीं हूँ, कभी भी नहीं की है। मैं सही बता रहा हूँ, अगर मैंने आज लड़की से कॉन्वर्जेशन बात करनी स्टार्ट की है ना, तो करना होगा तो मैं आज बात आज के दिन ही पूछ लूँगा, ठीक है, फिर कब मिलना है वो मैं कैसे पूछूंगा वो भी बताऊंगा, लेकिन उसके बाद मैं बात करनी बंद कर दूंगा। बात आज बंद होगी वो कंफर्म है।
तो इसीलिए फटाफट पूछ के मैं बंद कर देता हूँ। पूछने के दो चार तरीके होते हैं। नंबर वन, मेरा one of the most favourite है कि भाई कि मैं कॉन्वर्जेशन बनाऊँ जगह के ऊपर। फॉर एग्जांपल भाई यहाँ पे इटालियन रेस्टोरेंट खुला है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोरियन फूड मिल रहा है, कुछ नहीं तो मुझे चाइनीज़ खाना है और मैं बोलूँगा मुझे उसी रेस्टोरेंट में जाना है, तो तुम चल रही हो। This is the number one. Second is, ठीक है अगर मुझे स्पेसिफिकली कोई डेट चाहिए होती है तो मैं बोल देता हूँ what are you doing next week, या मैं वेडनेसडे को पूछ लेता हूँ what plans for this weekend. मैं ज़्यादातर यही स्टेटमेंट यूज़ करता हूँ जिन्हें सेफ साइड खेलना कि what plans for this weekend, ठीक है। अब उसमें लड़की समझ जाती है कि तुम डेट के लिए पूछ रहे हो, और ये सबसे बेस्ट तरीका है। लड़की समझ जाती है तुम डेट के लिए पूछ रहे हो, इसीलिए तुम वहाँ पे अगर लड़की बोलती है आई हैव प्लान्स, बोलना कूल, ख़त्म। अगर बोलती है I don't have any such plans, ऐसा कुछ कंफर्म नहीं है, बोलना कूल लेट मी नो, ठीक है, I am planning to go somewhere, if you can come do let me know. कभी कभार मैं फोर्सफुली भी सेट करता हूँ
और सर वैसे टेक्स्ट पे पूछना चाहिए या फिर आमने सामने जब लड़की हो?
भाई। टेक्स्ट पे देखो ज़्यादातर कभी कभार क्या होता है टेक्स्ट पे ही पूछ लेता हूँ। अब कोई लड़की अगर मुझसे रोज़ मिल रही है तो जिम विम में मिल रही है तो मैं उसको पूछ लूँगा, तो मैं उसको लाइव पूछूंगा। लेकिन अगर जैसे मान लो मैंने नंबर वगैरह लिया है अप्रोच करके, या इंस्टा पे कहीं पे भाई गलती से लड़की टकरा गई है, तब मैं उसे टेक्स्ट पे ही पूछूंगा। तो एक ये है what are you doing next weekend, what plans next weekend, I want to go to this place, ख़त्म। तो तुम जैसे चाहो तुम वैसे पूछ सकते हो, अनटिल अनलेस तुम पूछ रहे हो। कोई सही और कोई गलत तरीका नहीं है। मैं तुम्हें घटिया से घटिया तरह से भी लड़की से कैसे पूछना है वो भी सक्सेस करा सकता हूँ, लेकिन तुम्हारी टोनालिटी मैटर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछूं।
ऐसे कौन से हिंट्स है जो लड़की चाहती है हम डेट पर चले?
अपनी फेवरेट प्लेसेस बताने लगती है लड़की, खाने पीने के बहाने लड़की बताने लगती है I love this place, I love that place, ठीक है, have you eaten this, तुम कभी यहाँ जाके ये चीज़ खाई है तुमने, कभी तुम यहाँ गए हो, तो वो अपने आप इस बारे में बात करने लगती है। दूसरी चीज़ इसमें तो भाई देखो अक्सर मैं भी कभी कभार मतलब मैंने हिंट्स, मैं इतना रुकता ही नहीं हूँ कि लड़की को हिंट देना पड़े कि चलो मेरे को डेट के लिए पूछो, तो भाई मैं तो खुद ही पूछ लेता हूँ, मतलब मेरे मैं ही पूछ लेता हूँ। बट हिंट में लड़की बहुत सारी चीज़ें बोलती है, I don't have any plans, ठीक है, मैं बहुत बोर हो रही हूँ, X Y Z. Basically she will do everything to make it कि भाई पूछ ले, और तुम्हें भी समझ में आ जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन।
लड़की को डेट के लिए कहाँ ले जाना चाहिए?
भाई अब ये चीज़ तो देखो दो पे डिपेंड करती है। अ, सबसे पहले तो कहाँ ले जाना चाहिए, इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है कि कम से कम दो से तीन जगह ले जाने की कोशिश करो, कम से कम। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ तुम तुम्हारी डेट पाँच हज़ार रुपये भी खर्च कर सकते हो तुम, और तुम अपनी डेट को पाँच सौ रुपये में भी निपटा सकते हो। तो मेरे हिसाब से अगर तुम तीन जगह जाने का, दो से तीन जगह जाने का प्लान कर रहे हो, जो कि तुम्हें एक्चुअल में करना चाहिए, मैं इस पर थोड़ा डीप जाना चाहूँगा। क्या होता है जब तुम लड़की के साथ जगह स्विच करते हो तो तुम खुद नोटिस करोगे कि जिस वेन्यू पे तुम पहली बार लड़की से मिले हो वहाँ पे उसका एटीट्यूड और तुम्हारा एटीट्यूड वो डिफरेंट है। उसके बाद जब तुम दूसरी जगह जा रहे हो फिर डिफरेंट होगा, तीसरी जगह और डिफरेंट होगा। और लोकेशन बार बार चेंज करने से क्या होता है, तुम्हारा टच बैरियर अपने आप ब्रेक हो जाता है। तुम इधर से उधर जाते हो, तुमने लड़की का हाथ पकड़ने के लिए हाथ ऐसे कर दिया, लड़की ने तुम्हारा हाथ ऐसे पकड़ लिया, ठीक है। तुम लोग कभी पास बैठते हो, कभी दूर बैठते हो, यू. और क्या होता है जब तुम लोकेशन स्विच करते हो ना, तो तुम लड़की को लीड करते हो इधर से उधर ले जाने में। और जब तुम अपनी डेट पे लड़की को लीड कर रहे हो तो तुम उस डेट को कहीं पे भी ले जा सकते हो, तुम्हें जहाँ चाहिए। तुम्हारे घर बोलोगे तुम्हारे घर आएगी, लेकिन तुम्हें लीड करना आना चाहिए। लेकिन लीड से इम्पोर्टेंट, ये तो खैर बाद का टॉपिक है, लोकेशन मल्टीपल चेंज करो। उसमें तुम क्या क्या कर सकते हो, तुम कहीं भी मिल रहे हो फर्स्ट, तुम चाय के लिए भी मिल लो, तुम स्टारबक्स पे भी मिल लो, तुम कैफ़े कॉफ़ी डे पे भी मिल लो। उसके बाद एक वॉक पे, अगर तुम्हारा बजट नहीं है तो तुम वॉक पे चले जाओ, या तो एक गार्डन में चले जाओ, ठीक है। अब जनरली मैं क्या करता हूँ, मैंने लड़की को बोल दिया मेरे को यहाँ पे I know very nice garden over here, ठीक है, मैं बचपन से जा रहा हूँ, I legit want to show you this, hundred percent लड़की आती है, ठीक है। अ, तीसरा कुड बी थोड़ा सा और, मतलब मैं डेजर्ट के लिए तो कंफर्म जगह स्विच करता हूँ, तो जितना पॉसिबल हो सके उतनी जगह चेंज करो। और भी क्या तरीके होते हैं, कभी कभार तो मैं अथॉरिटेटिव टोन में लड़की को खुद बोल देता हूँ कि भाई मैंने तो यहाँ पे टेबल बुक किया है तो तुम्हें तो चलना ही है। दूसरा मैं बोल देता हूँ shit you must eat this, मैं तुम्हें ये खिलाने लेके चलता हूँ, trust me this is the best thing you would have and this is my favourite. तो लोकेशन स्विच करने पे ध्यान दो। तुम कितना भी महंगा डेट कर सकते हो, तुम कितना भी सस्ता कर सकते हो, बट वेन्यू कम से कम चेंज करो। तो मेरे हिसाब से मैं बोलूँगा कि meet at a coffee shop, ठीक है, वहाँ पे तुम्हारा मान लो यार आजकल तो हर जगह रेट इतने ज़्यादा हैं, कॉफ़ी शॉप पे मिलो तुम जहाँ पॉसिबल है या एक अच्छे सी जगह पे। उसके बाद तुम वही है सेम ही चीज़ है यार, वॉक वगैरह पे लेके जाओ या दूसरे रेस्टोरेंट ले जाओ या तीसरे restaurant, but just keep switching the places. तो तुम उसके बगल में बैठे हो, तुम्हारा सब काम अपने आप होने लगता है, वो एक फ्लो बन जाता है। तो मैं जहाँ ले जाना है तुम वहाँ ले जाओ। एक मैं टिप करूँगा कि मान लो तुम्हारी सेकेंड डेट है या उस लड़की के साथ थर्ड डेट है तो मैं एक एक्सपीरियंस साथ में शेयर करने वाली डेट चूज़ करूँगा। एक्सपीरियंस साथ में शेयर करने वाली डेट से मेरा मतलब होता है कि मैं लड़की को ले गया गेम जोन में, या मैं कोई तो भी कहीं भी ऐसी ले, जगह लेके गया जहाँ पे वो और मैं और एक एक्टिविटी हो रही हो। तो it builds the stronger bond. ये सब चीज़ें भाई देखो हुकअप में ज़्यादा काम नहीं आती हैं, बट एक अच्छी dating लाइफ के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो ये दूसरे तीसरे में तुम ये सब चीज़ें करना शुरू कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन।
डेट पर लड़की के साथ फ्लर्ट कैसे करें?
भाई डेट बनी ही है, मतलब लड़की तुम्हारे साथ फ्लर्ट कर रही है अगर वो तुम्हारे साथ डेट पे आ गई। अगर लड़की तुमसे अकेले मिल रही है इसका मतलब आ बैल मुझे मार, लड़की खुल गई है बेसिकली, उसने अपने आप को वल्नरेबल कर दिया है तुम्हारे सामने। तो तुम्हारी टोन ही कंटिन्यूसली थोड़ी सी फ्लर्टेशियस ही होनी चाहिए। अब फ्लर्ट कैसे करना चाहिए, तो जनरली वही चीज़ें हैं। खैर एक मिनट बता दूं, फ्लर्ट के ऊपर पूरा वीडियो बना है आज सार्थक पे, शायद इसके दो चार पहले वाला वीडियो है, वो भी देख लो। मतलब मैं वीडियो के बीच में ही बोल रहा हूँ, फ्लर्टिंग के ऊपर पूरा वीडियो है, टच बैरियर के ऊपर पूरा वीडियो है, जिसमें पे किस से लेके गेटिंग लेड तक पूरा है। Ask Sarthak Goel जिस चैनल पे आप ये वीडियो देख रहे हो उसी पे है। तो भाई फ्लर्ट करने पे अभी मैंने पूरा डिटेल में बनाया है, but still keep on teasing, keep on disqualifying. लड़की को डिस्क्वालीफाई करो कि ओ my god what kind of a person you are, तुमने उसको शेम कर दिया। Just keep on teasing her. No positive compliant emotions. No positive compliant emotion means तुम बहुत अच्छी हो, तुम ये हो, यार तुम तो कितनी समझदार हो। ये चीज़ों का हर उल्टी चीज़, लव की तरफ बात नहीं बढ़नी चाहिए उसके, और इमोशंस की तरफ बहुत ज़्यादा नहीं, उसके ऑपोजिट में एवरीथिंग कम्स अंडर फ्लर्टिंग। तो this is how you flirt on a date. एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगा, when you are on a date with her, कभी कभार तुम लड़की से आई कांटेक्ट करने के बाद जब भी तुम्हें लड़की पका रही हो, इधर उधर देखना शुरू कर दो भाई। मैं लेजिट बता रहा हूँ, मैं तो खुलेआम दूसरी लड़कियों को कभी कभार चेकआउट भी कर देता हूँ। सच बता रहा हूँ, सामने वाली लड़की का ऑटोमेटिकली ईगो ब्रेक हो जाता है and the girl starts desiring you more. तो this is how you flirt basically, जितना हो सकता और रिलेंटलेसली करो, बिना अशेम्ड हुए, बिना शर्माए करो भाई, खुल के।
कुछ भी बोलो जो तुम्हारे। और भाई फ्लर्टिंग भी एक धा, एक तलवार की तरह है जो जितनी घिसेगी उतनी शार्प होती चली जाएगी। तो इसीलिए तुम अपना बिंदास फ्लर्ट करो, जो मन में आ रहा है वो बोलो। तुम्हारी फ्लर्टिंग चलती है तुम्हारी इम्पल्सिव थॉट्स पे, जो एकदम से दिमाग में आए, वो सडन, वही लड़की को इम्प्रेस करता है। तो सडन, उस सडन थॉट्स जो अचानक से आते हैं ना, उनको बोलो, वो गलत होंगे लेकिन धीरे धीरे वो भी इम्प्रूव होने लगेंगे। This is how you flirt with the girl on a date. और गाइज मैं ना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दो मिनट ना एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉज के बारे में बात करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोगों ने ना, अपने लड़कों ने ना अपने आप को नेगेटिव गलत आदतों के चलते भाई साहब अपनी सेक्सुअलिटी की वाट लगा ली है भाई। मतलब लेजिट, या तो उन्हें बहुत शीघ्र पतन जिसको बोलते हैं, बहुत जल्दी प्री मैच्योर इजैकुलेशन जैसी प्रॉब्लम से यंग यंग एज के लड़के डील कर रहे हैं। और कई बार ओल्डर में तो वो चीज़ें आज की डेट में स्ट्रेस वगैरह की वजह से इवेंचुअल हो ही गया है। इसीलिए मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ मैनश्योर के प्रोलॉन्ग के बारे में। मैनश्योर का प्रोलॉन्ग एक प्रीमियम Ayurvedic सप्लीमेंट है मेरे दोस्त, जो कि एक्चुअल में आपका विगर और आपकी वाइटैलिटी को साथ ही साथ आपके स्टैमिना को बहुत अच्छे से इम्प्रूव करता है, जिसकी मदद से ना आपका कॉन्फिडेंस भी बेटर होता है और आपकी सेक्स लाइफ भी भाई साहब बहुत मजबूत हो जाती है। अगर हम बात करें इसके अंदर आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स मिलेंगे, तो इन शॉर्ट तो भाई मैं यही बता देता हूँ, इसके अंदर हर एक वो इंग्रेडिएंट है जो कि एक्चुअल में आपकी इस प्रॉब्लम से डील करने में बहुत अच्छे से हेल्प करता है। For example horny goat weed, maca root, ginseng, कौच बीज, अश्वगंधा, सफ़ेद मूसली, शिलाजीत, ताल मखना, गोकरू, जावित्री, मतलब लेजिट हर एक चीज़ जो कि आयुर्वेदिकली इन प्रॉब्लम से डील करने में यूजफुल है, वो आपको मैनश्योर के प्रोलॉन्ग में मिल जाता है विथ ज़ीरो साइड इफेक्ट्स, क्योंकि एक हंड्रेड परसेंट Ayurvedic सप्लीमेंट है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेक श्योर कि आप इस प्रोडक्ट को चेकआउट करें and if you are dealing with any such problems तो मैं बता दूं ये सारी चीज़ें रिवर्सिबल होती हैं, इसीलिए अपने माइंड पे नहीं, इनके चीज़ इन प्रॉब्लम्स की तरफ सही एक्शन लेने पे बिलीव करो। नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, make sure that you check out Mansure Prolong. चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट,
डेट पे क्या पहन के जाना चाहिए?
हम्म, देखो भाई मेरे हिसाब से तो मैं थोड़ा सा ओवर ड्रेस करता हूँ। ओवर ड्रेस मीन्स दो चीज़ें होती है, एक होती है अंडर ड्रेस। अंडर ड्रेस मतलब कि भाई जितना तुम्हें पहनना चाहिए था तुमने उससे कम अच्छा पहना है। एक होता है ओवर ड्रेस, जहाँ पे लड़की को लगता है भाई ये वेन्यू के हिसाब से सही पहन के नहीं आया, but it still works the best for me, क्योंकि मैं हमेशा अबव ड्रेस करता हूँ। इससे भाई लड़की को लगने लगता है ये मेरे लिए इस जगह पे बैठा है, otherwise he has been to better places या, या बेटर लोगों के साथ घूमता है। तो इसीलिए अगर तुम मैं मेरे जैसा बंदा डेट पे जनरली ब्लैक पहन लेगा या वाइट पहन लेगा, मैं प्लेन कलर्स पहनूंगा, ठीक है। एंड uh, डे में होगा तो थोड़ा लाइट कलर्स, रात में होगा तो dark colours, but I dress like a gentleman. Over size वगैरह मैं डेट पे नहीं पहनता हूँ, ठीक है। बॉडी बना रखी है अपनी पर्सनालिटी शो करने के लिए, मेरे को ओवर साइज थोड़ा सा कम प्रेफर करता हूँ, लेकिन पहन भी लेता हूँ कभी कभार। तो यू कैन ड्रेस सोफिस्टिकेटेड, तुम्हारी ड्रेसिंग तुम्हें रिच दिखानी ही दिखानी चाहिए। You should look rich and classy in your dressing, वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। तुम्हें ट्रेंडी किडी ऐसा नहीं दिखना है। ट्रेंडी तो बिल्कुल भी मेरे हिसाब से नहीं दिखना चाहिए। It never worked for me. तो मैं थोड़ा सा अपना, भाई मेरी पर्सनली बात करो, मेरे अनफॉर्चुनेटली ऊपर के दो तीन बटन खुले ही रहते हैं चौबीस घंटे, ठीक है। दूसरी बात, मैं चेन वगैरह, भाई मेरे को तुम्हें छपरी बोलना है तुम बोल लो, बट मेरे लिए तो काम करता है भाई। <laughs> तो एक chain, earrings, good perfume, everything is working. और मैं बस I focus on either giving a fuck boy vibe और a gentleman, rich gentleman, passionate masculine man vibe. इन दोनों में मैं स्विच करता रहता हूँ। और अगर मैं फक बॉय वाले कपड़े पहनूंगा, फक बॉय मीन्स थोड़े से टैकी, तो मैं जेंटलमैन की तरह बिहेव करूँगा। अगर जेंटलमैन वाले कपड़े पहनूंगा तो फक बॉय की तरह बिहेव करूँगा। वैसे मैं दोनों को स्विच ऑन ऑफ करता रहता हूँ। जस्ट मेक श्योर कि तुम अपने वार्डरोब का सबसे बेस्ट आउटफिट पहन के आए हो। और कभी कभार जो देखो भाई, कोई हार्म नहीं है अगर तुम थोड़ा सा जाके शॉपिंग कर आए। इसीलिए बोलता हूँ एक्स्ट्रा इनकम और सेविंग्स पे थोड़ा सा ध्यान दो, इससे तुम्हें इन चीज़ों की इन चीज़ों की आसानी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
कौन कौन सी मिस्टेक है जो डेट पे अवॉइड करनी चाहिए?
हाँ भाई, सबसे बड़ी मिस्टेक जो है, मेरे को बोलना तो नहीं चाहिए, ठीक है, बट ये है कि मेन्यू कार्ड बहुत देर तक ब्राउज़ नहीं करना चाहिए। तुम रेट वगैरह देख रहे हो, तुम्हें ये सब चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। या तुम लड़की से प्राइसेस के ऊपर डिस्कस कर रहे हो। इनफैक्ट अगर तुम डेट पे जा रहे हो और तुम अगर अफोर्ड कर सकते हो तो भाई मैक्सिमम चीज़ें ऑर्डर कर दो। वो मुझे ये भी खाना है, मुझे ये भी खाना है, मुझे ये भी। एक तो ये चीज़ अबंडेंस दिखाती है। थोड़ा सा या तो तुम एक्सपेंड करो, या तो तुम ऐसी जगह जाओ जहाँ के तुम मालिक हो। तुम पोहा जलेबी के लिए ले जाओ, तुम मिसल पाव खिलाने ले जाओ, तुम छोले भटूरे खिलाने ले जाओ, लेकिन कभी भी मेन्यू कार्ड पे ना प्राइसेस वगैरह को डिस्कस मत करना। दूसरी चीज़, गायब मत रहो डेट पे कि तुम लड़की से पूछ रहे हो कहाँ जाना है, क्या खाना है, ये कर लें क्या। इनडिसाइसिवनेस मत दिखाओ। तुम्हें पता है कि तुम क्या कर रहे हो, वो दिखाओ। तुम्हें पता है तुम क्या ऑर्डर कर रहे हो। कभी कभार तो मैं सही बता रहा हूँ, मैं थोड़ा सा प्रो लेवल पे गेम आप लोगों के लिए खेलता हूँ to see how things are working. भाई मैं तो लड़की को भी बोलता हूँ you keep the menu, I will order for you.
And it works eventually. जब तुम इस तरह से लीड करते हो ना और लड़की तुम्हें सबमिट करती है तो वो हाँ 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 हाँ, फिर जो तुम्हें चाहिए लड़की उसके लिए भी हाँ बोल देती है। तो एक ये तीसरी चौथी ये मिस्टेक है भाई कि लड़के डेट के तुरंत बाद या डेट के वक्त ही पूछ लेते फिर अगली बार कब मिलोगी।
हाँ।
ये बहन चोद बहुत बुरी गलती है, इसको तो बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। पांचवी छठी जो भी है भाई, मैं तो नंबर का खेल खेला ही नहीं है आज तक। तो पांचवी छठी गलती ये है कि भाई तुम लड़की के बिल्कुल ऑपोजिट बैठ गए। तुम बगल में बैठो, तुम अगर बगल में बैठोगे तो टेंशन रिलीज हो जाएगा, एक दूसरे से कंफर्टेबल होने लगोगे। तुम आमने सामने बैठोगे ना तो टेंशन इंक्रीज होगा, मतलब डेट जैसी स्टार्टिंग में थी वैसी एंड पे थी रह जाएगी। तो उसके एडजेसेंट बैठो, उसके राइट या लेफ्ट में। मेरे जैसा आदमी तो बहुत बदतमीज है, मतलब ऐसा लगता है जहाँ लड़की बैठी है मैं वहीं बैठा हूँ, उसके ऊपर हाथ नहीं रखूँगा लेकिन मेरा पैर भी वहाँ, मेरा हाथ भी उसकी टेबल वाली जगह पे, मैं हूँ भाई गंदा। तो ये एक मिस्टेक है। तीसरी चौथी मिस्टेक तो नहीं, बट हाँ तुमने वेटर वगैरह को थोड़ा बहुत टिप कर दिया अपनी काइंडनेस दिखाने के लिए।
हम्म हम्म।
तो एक दो बार ऐसे हुआ है भाई। अब देखो लड़कियां गोल्ड डिगर, हर लड़की गोल्ड डिगर नहीं होती है, बट कभी कभार ऐसा हुआ है कि मैंने थोड़ी सी ज़्यादा टिप दे दी। अब मान लो लड़की ने देखा है चलो भाई लोग दस बीस रुपए की टिप दे देते हैं, मैंने सौ डेढ़ सौ छोड़ दिए, तो लड़की बोलती है आर यू श्योर तुम वहाँ पे पैसे नहीं भूले हो? बोला नो। एंड ब्रो अब लड़की ठीक है तुम लोग बोल दो गोल्ड डिगर होगी, but that got me her, उसको वो काइंडनेस लगा।
हो सर काफ़ी सारे ऐसे अ, मतलब स्पेस दे के बैठते लड़की के साथ नहीं
हाँ तो वो गलत कर जाते हैं, मतलब तुम्हें टच बैरियर ब्रेक करने पे फोकस करना है। डेट का, डेट इज मेरे हिसाब से डेट ना फोर प्ले होता है। अठारह साल के नीचे के बच्चे ना सुने, फोर प्ले मीन्स जो फिजिकल के पहले भाई थोड़ा बहुत इधर उधर टचिंग्स, ये स्टिमुलेशन होता है बेसिकली। तुम्हारी डेट डिसाइड करती है कि लड़की तुम्हें देगी या नहीं देगी। एंड कई बार मैंने देखा है डेट पे जो मिस्टेक है कि पास्ट पूछने लगते हैं, पास्ट बताने लगती है लड़की, अपने पास्ट को शेयर करने लगते हैं, अपने बारे में इनसिक्योरिटीज रिवील करने लगते हैं। ये सब चीज़ें नहीं करनी होती हैं बिल्कुल भी।
उसका काफ़ी सारे लड़के मतलब डेट पे अपना सारा पास्ट वगैरह सब कुछ बता देते।
वो फिर तुम्हारी डेट से वो तुम फ्रेंडशिप के लिए आए हो मतलब। तो लड़की भी अगर अपना पास्ट का बैगेज तुम्हारे ऊपर डाल रही है, मेरे साथ ये हुआ था, मेरे साथ वो हुआ था, मैं और कहीं भी कभी कभार ना डेट पे कोई ऑकवर्ड कॉन्वर्जेशन भी शुरू हो जाता है ना, तो मैं बोल देता हूँ आई बी बैक, और मैं वॉशरूम जाके आ जाता हूँ। और मेरे लिए जो सबसे बेस्ट वर्क किया है ना भाई, कि मैं लड़की को ऐसी जगह लेके जा रहा हूँ जहाँ पे मैं पहले गया हुआ हूँ, तो ना I feel very confident automatically.
तो मतलब मुझे ऐसा लगता है the girl is the guest. वो खेल मेरे साथ, खैर वो स्टार्टिंग में काम करता था, अब तो भयानचोद कहीं भी बैठा दो बात बन जाती है। क्योंकि एक और चीज़ मैंने देखी है कि कई बार जब नए नए डेट पे जाना स्टार्ट करते हैं, जब गेम नई नई सीख रहे होते हैं, तो अगर वो देखते हैं कि हमारी बात सेक्स की तरफ आगे बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही, अगर वो सेक्स की तरफ लड़की के साथ कॉन्वर्जेशंस नहीं आगे बढ़ रहे हैं, इतना क्लोज नहीं आई है, लड़की ने हिंट्स देने स्टार्ट नहीं किए हैं, तो वो लोग एंग्शियस हो जाते हैं। वो लोग अलग अजीब अजीब तरह से बिहेव करने लगते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि डेट वेस्ट हो गई, लेकिन नहीं, कई बार तुम्हें डेट खुद छोड़ के जानी पड़ती है। भाई मैं कभी देख लेता हूँ, जब मैं कैजुअल में था, कैजुअल बकचोदी करता था, तब जब मैं देखता था कि भाई कोई लड़की एक्चुअल में बहुत सीरियस और सेंसिटिव है, मुझे रिलेशनशिप नहीं चाहिए, अगर वो लड़की मेरे से सेड्यूस्ड भी है, उसके बाद भी मैंने कुछ नहीं किया। और अब मैं इस चीज़ का सबसे पहले ध्यान रखता हूँ कि लड़की स्वीट और सेंसिटिव ना हो। जैसे सबके सलमान खान बोलते हैं ना कि मुझे अच्छी लड़कियां मत देना, उसका यही रीज़न है, क्योंकि यू कांट हर्ट देम।
हाँ हाँ।
तो मैं वैसी लड़कियों को फ्रेंड जोन कर लेता हूँ जनरली, नहीं तो मैं उनसे एक्चुअल में बात करनी भी इसीलिए बंद करता हूँ so that they can move on with pride. तो अब पूछो नेक्स्ट क्वेश्चन।
डेट पे पैसे कौन देगा सर? क्या डेट पर पैसे आधे आधे करने चाहिए?
बिल्कुल भी नहीं, डेट पे हमेशा पैसे तुम दो, ऑलवेज। मतलब मेरा चौथी पांचवी या छठी डेट पे कभी कोई लड़की बार बार इंसिस्ट कर रही होती है कि नहीं इस बार तो मुझे देने दो, तो मैं उसे कभी कभार देने भी देता हूँ। लेकिन मैं कभी भी हाफ हाफ स्प्लिटिंग ये सब वोक और ये जो चल रहा है ना फेमिनिज्म वाला हिसाब, never ever let a girl pay in my opinion. और आजकल तो एक और नया कंसेप्ट आया जिसको बोलते हैं, एक होता है हाफ हाफ, एक एक आया बहनचोद डच।
हाँ।
डच में क्या होता है, डच पता है तुम्हें?
नहीं।
हाँ अभी भाई डच में पता है क्या होता है, मान लो तुमने फ्रेंच फ्राइज और कोल्ड ड्रिंक ऑर्डर किए हैं और मैंने बस कोल्ड ड्रिंक ऑर्डर की, तो भाई तुम अपने चीज़ों के पैसे दोगे, मैं अपनी चीज़ों के। इतनी चीप चीज़ें चल रही हैं आजकल मार्केट में, और ये सब आधी से ज़्यादा ये फेमिनिस्ट लड़कियां फैला रही हैं ये सब चीज़ें। और अगर कोई लड़की फिफ्टी फिफ्टी भी कर रही है ना, उस बार के लिए अगर बहुत इंसिस्ट भी कर रही है तो भी कर लो, अदरवाइज मैं तो बोल देता हूँ एक काम करो पूरा तुम ही पे कर दो, क्योंकि वहाँ पे मैं लड़की, मैं मतलब गेम से बाहर हो जाता हूँ जब मुझे समझ में आ जाता है। तो मैं जनरली फिफ्टी फिफ्टी वगैरह में किसी में बिलीव नहीं करता हूँ। I make sure that I pay. और समटाइम्स तो मैंने ऐसा भी किया है भाई to show the girl. And भाई देखो मेरे को या तो अच्छी लड़कियां मिलती हैं या तुम लोगों ने इतना एक्सपीरियंस नहीं किया, क्योंकि बहुत सारे लोग मैंने देखा है कंटेंट कंज्यूम करते हैं बट अप्लाई कुछ नहीं करते हैं। अभी कई बार ऐसा हुआ है कि भाई अब ठीक है चोर तो तुम लोग ह्यूमर के लिए कुछ भी बोल सकते हो, लड़की को अपना वॉलेट दे गया वॉशरूम जाते हुए, I will be back if the bill comes make sure that you pay it. भाई वो लड़की भी निकली, निकली मीन्स उसको भी फांस लिया।
तो ये अबंडेंस माइंडसेट जो होता है ना, वो तुम्हें लड़की दिला देता है। और लड़कियों के भी मामले में मतलब इससे ये जो ट्रेट्स होते हैं ना, ये लड़की को भी दिखा देते हैं हाँ भाई इसके पास लड़कियाँ हैं। और जब तुम ऐसे थोड़ा बहुत देखो भाई सेव तो करो ही, थोड़ा बहुत जब तुम ऐसे दिखाते हो ना तो पैसों के बारे में वो चीज़ कभी भी नहीं होती है। तो ये है मेरा मतलब, मैं ठीक है थोड़ा सा अब बिना पैसे की डेट कैसे करते हैं, तो भाई तुम उसके लिए क्लब्स वगैरह चले जाओ, वहाँ पे तुम जाओ, वहाँ पे तुम्हें लड़की के बिल विल देने की ज़रूरत नहीं है, मैं वहीं पे डेट करके आ जाओ अपना। क्लब में जाओ, लड़की को अप्रोच करो, उसके साथ हैंग आउट करो, वो अपने ड्रिंक्स लेगी, तुम अपना ड्रिंक ले लो, एक आध ड्रिंक लड़की को पिला दो, अगर तुम्हारा डेट का बजट नहीं है और तुम थोड़े ऊपर के हो भाई एटीन ट्वेंटी थ्री अब हो, तो तुम ये कर सकते हो कि तुम वहीं पे मिल के वहीं कराओ। कैफेटेरिया वगैरह में चले गए, लड़कियों के ग्रुप में घुस गए, किसी लड़की से मिल लिए, ये खेलो। नेक्स्ट क्वेश्चन।
डेट के बाद लड़की को घर कैसे ले जा सकते हैं?
अरे वाह! अब भाई जो तुम पूछ रहे हो घर घर कैसे लेके जाएं, तो ना देखो, बेसिकली जो तुम लीड लीड लीड, खैर पूरा वीडियो ही हमने इस बारे में बात कर ली, क्योंकि तुम्हारी मैंने सब कुछ ही ये बेसिकली एक क्वेश्चन का आंसर मैंने खुद ही कवर किया हुआ है कि भाई तुम लीड करोगे, तुम्हारी लीड को ही फॉलो करते करते it will you lead, you start leading small, then you can lead big. बस small means as small as कि भाई मतलब तुम लड़की को डायरेक्शन दे रहे हो चलने के लिए, it starts from there and then yes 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 वाला जो मैंने एक रूल बताया, it will eventually lead to this. Secondly, अब मैं कुछ प्रैक्टिकल सिनेरियोज दे देता हूँ भाई। देखो, या तो देखो अगर तुम्हारा घर खाली है, <laughs> देख कैसे हंस रहा है, देख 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 देख, <laughs> तो या तो देखो तुम्हारा घर खाली है तो तुम उसको बोल सकते हो कि come home, I will make you the best tea, चाय बना के पिलाता हूँ। Come home, I have this very special thing, मेरे को तो राजा ने मेरा काम कराया है। <laughs> Come home, I will make you meet the best dog in the world. Sometimes मैंने ये भी बोला है, the view from my balcony. तो देखो तुम डायरेक्टली कभी नहीं बोल सकते हो कि पेलने चल रही हो क्या, नहीं। सेकेंडली, जनरली अब मैं नाइट आउट वगैरह के लिए जाते हैं, क्लबिंग के लिए, तो मैं बोल के आता हूँ कि see I told my parents I am not coming back, I am going out, and I believe कि तुमने भी अपने यही घर पे बोला है कि I am going to my friend's house, let's go. मैं होटल या तो मैं बुक कर लेता हूँ, ठीक है, या तुम बोल दो लेट्स गो, या तो अपना एक ऐसा दोस्त ढूंढ लो जिसका बहन के लंड का घर खाली रहता है, Let's go there order food मतलब या तो अगर तुम डेट से आ रहे हो तो तुम थोड़ा सा प्ले अराउंड कर सकते हो। Let's go and watch this series ये भी मेरे साथ काम कर रहा है, ये वाली सीरीज़ का ये वाला एपिसोड तो तुम जितना खींच सकते हो डेट को, उतना खींचने की भी कोशिश करो, सही टाइम पे एंड भी कर दो। ये चीज़ें ना इवेंचुअली विल लीड. डेट के स्टार्ट में ही तुमने टच बैरियर वाला वीडियो ज़रूर देखना, टच बैरियर वगैरह तोड़ दिया, ऐसा लग रहा है कि भाई अगर अभी होटल में या रेस्टोरेंट में नहीं बैठे होते तो अभी तक केस वेस हो चुकी होती।
हम्म।
<laughs> ऐसा माहौल अपने आप सेट हो जाता है। लेकिन बस ये याद रखना, लड़कियां जनरली मूव नहीं करती हैं, तुम्हें ही एस्केलेट करना पड़ेगा।
वैसे घर डेट के बाद ले जाना चाहिए या किसी और दिन या फिर डेट पे ही?
देखो फर्स्ट डे फर्स्ट शो हो रहा है तो बेस्ट है।
हाँ।
देखो भाई मैं क्लियरली तुम्हें बता देता हूँ, तुम्हारा उस लड़की उस लड़की को तुम्हारा अटेंशन मत ना मिलना, इसका मतलब लड़की ऑलरेडी तुम्हारी से ले रही है। It is sex for them and sex is sex for men.
hmm.
तो अगर तुम उससे डेट पे मिलने आए हो, उसके पास तुम्हारा फुल अटेंशन है, she is already fucking you. तो देखो, और दूसरी बात ना, अगर कभी कभार डेट के बाद सेक्स नहीं मिल रहा है तो उसको हार नहीं मानना होता है कि अरे भाई मैं हार गया। मैं उसको एक पॉजिटिव एक्सपीरियंस लो। और मैं तुम्हें एक प्लान बता देता हूँ भाई, महीने में चार डेट का गोल रखो, रखो ही रखो, कोशिश करो कि चार डेट तो मिल ही जाए, भले ही तुम एक आधी पुरानी रिपीट कर रहे हो, तो अपना एक एक्सपीरियंस बिल्ड करो, ठीक है। फर्स्ट डेट फर्स्ट शो पे नहीं होता है, मान लो टाइमिंग नहीं बैठी, प्राइवेट प्लेस नहीं मिला, समथिंग और दी अदर, प्रॉबेबली इस बार तुमने मिल के ये सेटअप कर लिया, इतना कंफर्ट बिल्ड कर लिया कि अब तुम लड़की को डायरेक्टली बोल सकते हो कि we'll meet at my house, we'll hang out there, we'll go on a one day vacation. तो थोड़ा सा मैं बोलूँगा फर्स्ट डेट पे हो जाए तो भी अच्छी बात है, अदरवाइज इट इज़ ओके, वो एक्सेप्ट करना सीख लो, क्योंकि तुम्हारा एक्सपीरियंस भी बिल्ड होगा ना। अगर तुम जितनी डेट पे जाओगे तुम उतने प्रो बनते चले जाओगे, उतना जल्दी तुम एस्केलेट करना, फ्लर्ट करना, तुम सब सीखते चले जाओगे। तो अपना एक मिनिमम डेट्स का वो डाल लो, तुम्हें देखना फ़र्क पड़ना बंद हो जाएगा। तो ये है। हाँ अब बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगर लड़की डेट को एन मोमेंट पे कैंसिल करे फिर क्या करना चाहिए?
भाई तब तो तुम्हें जेन्युइनली जहाँ का तुमने प्लान बनाया है वहाँ जाओ, वेटर को बोलो सामने वाली प्लेट लगा, वहाँ का चेक इन भी डालो, उस जगह को टैग भी करो, सामने नकली प्लेट लगा लो, लेकिन जाना ज़रूर। मेक हर फील कि तुम वहाँ पे तुम डेट के लिए लड़की के पीछे नहीं थे, you were here for the place, she was not important. दूसरी चीज़ देखो, जनरली अगर लड़की रियलाइन कोई एक्चुअल में रीज़न आ गया भाई, कोई इमरजेंसी है बोलना इट्स कूल, तब तुम्हें डालने की ज़रूरत। लेकिन अगर तुम्हें पता है कि इस लड़की ने बहन चोद तुम्हें चूतिया बनाने के लिए किया है, तब तो तुम जितने वार करने हैं कर लो, हैव डबल द फन. मतलब अगर तुम एक डिसेंट रेस्टोरेंट में जा रहे थे तो अगर लड़की ने ना बोला तो बहन चोद तुम क्लब में बकचोदी कर रहे हो।
Be ten X in that matter. तो फ्लेक कर दे भाई, इसको फ्लेकिंग बोलते हैं, लड़कियाँ अक्सर करती हैं फ्लेकिंग, बट uh, मेरे साथ फ्लेकिंग ना हो इसलिए मैं क्या करता हूँ जनरली कि डेट का पूछने के बाद ना लड़की से बिल्कुल बात नहीं करता हूँ, भले ही एक महीने के बाद की डेट सेट हुई हो। फिर मैं एक दिन पहले लड़की खुद रिवर्ट करती है, तो कभी कैंसिल नहीं होती जनरली। दूसरी चीज़, हाँ एक पोलाइट चीज़ मैं और दो चार चीज़ें मैं ऐड करना चाहूँगा अपनी तरफ से, क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि dating से डेट वाले टॉपिक से लेके ना एक संपूर्ण ज्ञान हो जाए। इसीलिए जनरली मैं कभी कभार आउट ऑफ शिवेलरी भी लड़की को ऑफर कर देता हूँ, do you want me to book a cab for you. Secondly, मैं जनरली ऐसी जगह फिक्स करता हूँ जो या तो मेरे और उस लड़की के घर के बीच में हो या दोनों के घर से इक्वली दूर हो, लेकिन किसी के घर होते हुए जाना वाला सीन ना हो। ज़्यादातर मैं थोड़ा सा अवॉइड करता हूँ, नहीं तो वहाँ पे पिकअप ड्रॉप वगैरह वाली भी बकचोदी आ जाती है और वट एवर, बट वो मेरे को नहीं जमता है। ये एक चीज़ हो गई। अगर लड़की आने में देर कर रही है तो तुम अपना खाना शुरू कर दो और कॉल मत करो कि कहाँ हो कहाँ हो कहाँ हो, लड़ा नहीं।
हम्म।
<laughs> बिल्कुल भी नहीं। जाओ अपना उल्टा वहाँ पे जाके दूसरे लोगों की टेबल ज्वाइन कर लो, पॉसिबल है तो। वो आए तो बोलना cool I see you, start bro, this is how you show the attitude. अब कई बार कैसे होता है कि भाई हम लोग जब अपने जोन में रहते हैं, 24 घंटे काम करते रहते हैं, तो हम लोग अगर बहुत ज़्यादा एक्सपोजर नहीं होता है तो हम लोग एक इंट्रोवर्ट वाले फ्रेम में आ जाते हैं, जहाँ पे डेट पे जाने से पहले हमारी गांड वाड़ फटने लगती है। तो इसीलिए थोड़ा सा वार्म अप करके जाता हूँ मैं, एक दो अप्रोच करके जाता हूँ मैं। जिस दिन मेरी डेट रहती है उस दिन भी मैं अप्रोच, उस दिन तो मैं ज़रूर अप्रोच करता हूँ, क्योंकि उस दिन मैं हार के भी जीतूंगा भाई। ये तो मैंने बहुत गंदी टिप बता दी भाई, ये तो बहुत गंदी बात बता दी मैंने आप लोगों को। जिस दिन मेरी डेट रहती है ना, उस दिन बहन चोद मैं सबसे ज़्यादा रंडाप मचाता हूँ। <laughs> सही बता रहा हूँ, क्योंकि उस दिन कोई रिजेक्ट भी कर दे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा तो मामला सेट है।
हाँ।
तो हाँ, तो बेसिकली आप थोड़ा बहुत अपने एक्सट्रोवर्ट फ्रेम में आने के लिए लोगों से बात बात करिए, थोड़ा सा पहले से बाहर आ जाइए, कोशिश करिए थोड़े से लोगों से एक्स्ट्रा बात की, तो आप ना वो इंट्रोवर्ट और वो आपको वो माइंड मसल एक्टिवेट करना होता है जो कॉन्फिडेंटली और स्पॉन्टेनियस होता है, कभी भी कुछ भी बोल दे कॉन्फिडेंस के साथ। और मेरे हिसाब से एक डेट का ओवरऑल एजेंडा होता है कि भाई तुम ना, अम, लड़की को सबमिट करा रहे हो, लड़की को अपना डोमिनेंस प्रेजेंट कर रहे हो, लड़की तुम्हारे फ्लो में आ रही है। मेरे हिसाब से डेट का एजेंडा यही होना चाहिए। तो मैं अगर हम लोग, मैं बेसिकली कॉन्वर्जेशंस भी बता देता हूँ कि भाई अगर तुमने बात स्टार्ट की टॉकिंग अबाउट तुम पहले जनरल टॉक कर रहे हो, तुमने this has work the best for me मैं बुक्स बहुत पढ़ता हूँ। The what has work the best for me is कि तुम लड़की के इंटरेस्ट और हॉबीज़ को समझो, ठीक है? और तुम उसके ऊपर डिस्कशन ले लो। And in fact ask her questions about her own topic जो शायद उसको भी ना पता हो। This is the most impressive thing उसके लिए तुम्हें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन नॉलेज गेन करनी पड़ती है। मैं बुक्स वगैरह पढ़ता हूँ तो मैं उसकी हॉबीज़ उसके इंटरेस्ट समझता हूँ और उस पर ऐसा डिस्कशन कर लेता हूँ she probably would have not वो किसी ऐसे बंदे के साथ बैठी भी नहीं होगी जो इतना अच्छा सा उसी के टॉपिक पे कॉन्वर्जेशन करके उसी को बता सकता है कि मैं तुम्हारे खुद के टॉपिक को तुमसे बेटर समझ सकता हूँ। तो ये this has done a lot for me ये मेरे लिए बहुत काम किया है। लास्ट टिप है ब्रो कि कई बार ना टच बैरियर तोड़ने के लिए अगर ऑकवर्डनेस होती है ना तो क्या करो ग्रीट द गर्ल वेल मतलब जब तुम लड़की से मिल रहे हो go for a side hug always go for a side hug always कभी भी हाथ मत मत मिलाओ। Always go for a side hug और तुम legit you can compliment her also at that moment in the sexual tone you look nice today ये वाली टोन हाँ। ओ my god you look so pretty वाला बकचोदी नहीं। You look you look hot today hot बोल दो या थोड़ा सा वो वैसा होना ही चाहिए। It sets the tone for the entire date अब पूछो, ये मैंने, ये सब भाई मेरा एक्सपीरियंस बता दिया मैंने। लेजिट ये वीडियो मेन चैनल पे जाना चाहिए था। लग रहा है कि नहीं ऐसा?
हाँ हाँ।
<laughs> आप पूछो।
और सर काफ़ी ज़्यादा लोग अ, अगर लड़की डेट कैंसिल भी कर देती है तो पूछते रहते हैं कि क्यों कैंसिल कर रही हो आ जाओ ऐसे वैसे बकचोदी।
हम्म, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं, ये सब चीज़ें कभी नहीं करनी है। कोई एक मात्र भी, एक परसेंट भी डेस्परेशन नहीं दिखाना है लड़की को, चाहे जो हो जाए। अगर तुम ये सब चीज़ें करोगे तो तुम लड़की के माइंड से ये भी ले जाओगे कि ये इफ़ेक्ट भी ले जाओगे कि तुम में बाकी की लड़कियाँ इंटरेस्टेड हैं। अब मैं जब डेट पे जाता हूँ ना तो लड़की को पता होता है इसकी ज़िंदगी की पहली या दूसरी डेट नहीं है, ये इतना हरामी लौंडा है कि ये आए दिन जाएगा, जिस वजह से लड़की खुद मेरे को नहीं छोड़ने की कोशिश करती है। और ये भी पता है लड़की को कि भाई मेरे लिए तो प्ले बॉय फ्रेम वर्क करता है, मतलब लड़की को ये भी पता है मैं नहीं भी मिलूंगी ये जाएगा अप्रोच करके बैठ जाएगा, तो आई हैव टू गो वाली बात हो जाती है। तो प्लीज़ प्लीज़ लड़की को खुद से पूछना, अच्छा अभी नहीं मिलोगी तो कब मिलोगी, ये सब बकचोदी बिल्कुल नहीं है। मैं तो बात बात ही बंद कर, मैं वही बता रहा हूँ ना, लड़की से कॉन्वर्जेशन स्टार्ट किया ये पूछने के लिए कि डेट के लिए अगर मना कर देती है तो भी बात बंद, मिल गई तो भाई चलो थोड़ा बहुत बात चालू है, अदरवाइज़ मैं करता ही नहीं हूँ, मेरे मतलब की बात हो रही है तो मैं अटेंशन दूंगा। और इसीलिए तो तुम लड़की को कंट्रोल कर पाते हो तो अपने अटेंशन की मदद से। खैर वो नया ही टॉपिक बन जाएगा, बट स्टिल नेक्स्ट क्वेश्चन।
लड़की के साथ डेट पर किस तरह की बातें करनी चाहिए?
ये तो अभी पूरा ही कवर हो गया है ना ऑलमोस्ट।
हाँ।
कि भाई तुम उसके इंटरेस्ट वगैरह में डी डिग डाउन करो, वो रिपीट हो जाएगा।
वही हाँ।
और कुछ?
हो गया।
बस। सो गाइज आई होप आप सभी के लिए मैंने चीज़ें बता दी हैं। आप लोगों के भी कोई डेट से रिलेटेड क्रेजी एक्सपीरियंसेस हो, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए। किसी और भाई के डेट से रिलेटेड क्वेश्चन है और कोई प्रो आदमी नीचे आके उनकी हेल्प करना चाहता है तो बिल्कुल करें, बट मेक श्योर आप लोग एक दूसरे को बिल्कुल सही एडवाइस दें। चैनल पे पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये चैनल भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो मिलता हूँ मैं आप सभी को ऐसे ही एक ज़बरदस्त वीडियो में। I love you all, bye.